Hello and welcome to the first topic of Daily Scan. In this topic, we will be talking about uh, India-Russia relationship. क्यों बात कर रहे हैं अपन इस वीडियो में Russia के बारे में? क्योंकि foreign minister S Jaishankar five day visit to Russia में है। इसी बीच एक और जो इम्पोर्टेंट बात है वो है कि मोदी जी, हमारे ऑनरेबल प्राइम मिनिस्टर ने एक बार फिर से बायलैटरल एनुअल समिट जो Russia और India के बीच में एनुअली होती है उसे स्किप कर दिया गया है और उसके बदले अपने फॉरेन मिनिस्टर को भेजा है। ये इंडिकेशन दो बातों की तरफ आ, सिग्नल देता है। सबसे पहले मोदी जी ना अटेंड करके सिग्नल दे रहे हैं कि ये वेस्ट की पॉलिसी के साथ India को ब्रॉडर अलाइन कर रहे हैं, यानी कि बढ़ते यूएस और India रिलेशन की तरफ ये संकेत दे रहा है। साइमल्टेनियसली यदि अपन देखें अपने most trusted partner foreign minister को Russia की तरफ भेज के एक और बात क्लियर है कि अभी भी वो पुराने friend all time India Russia relationship को अंडरमाइन नहीं कर रहे हैं। इस तरीके से दोनों India हैज सक्सेसफुली एक बार फिर से मेंटेन करने की कोशिश की है Russia के साथ और वेस्ट के साथ अपने रिलेशनशिप। यदि अपन देखें तो ये एनुअल समिट होती है जो बायलैटरली दोनों कंट्री Russia और India के बीच में होती है। ये एक बार अल्टरनेटिवली Russia पर होती है और उसके बाद ये India में होती है। तो this summit has not happened since last two years, दो साल से नहीं हुई है। रीजन बीइंग क्योंकि 2022 में Russia यूक्रेन वॉर हो गया फरवरी में, उस बीच मोदी जी Russia जाने से डिक्लाइन कर दिए। उसके बाद अभी जो 2023 में सितंबर में जी ट्वेंटी कॉन्फ्रेंस हुआ उसमें mister Putin did not visit India, यानी कि दो साल से एक इंपॉर्टेंट अलाई के साथ हमारे बायलैटरल एनुअल मीटिंग जो होती है वो पोस्टपोन्ड हो रही थी। अब ये एक हाईएस्ट फोरम है जहां पर prime minister of India and president of Russia bilateral issues को डिस्कस करते हैं। लास्ट टाइम ये दिसंबर 2021 में हुआ था जब mister Putin visited New Delhi. यदि अपन देखें अभी जो Jaishankar जी की विजिट है इसमें दो सबसे इंपॉर्टेंट एजेंडा एक्सपेक्टेड है टू बी टेकन। सबसे इंपॉर्टेंट है रूपी रूबल ट्रेड। ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि Russia जो है वेस्ट के सैंक्शंस पर है। इस वजह से सैंक्शंस को बाईपास करने के लिए एक मैकेनिज्म जो फाइंड किया गया था, जो ऑयल परचेस कर रहे हैं वो रूपी में करा जाए। तो जैसे जैसे India रूपी में ऑयल परचेस करते गया और ऑयल का ट्रेड बहुत ज़्यादा बढ़ते गया, एक प्रॉब्लम जो सक्सेसिवली विद टाइम बढ़ते गई वो ये है कि by the trading in the rupee rouble क्या होता है, जो भी प्रोडक्ट India Russia को एक्सपोर्ट करती है उसमें रूबल एक्सेप्ट करती है as a payment mechanism, but जो भी पेमेंट यहाँ से Russia से India होती है उसमें India रूपी में पेमेंट करती है, बट इम्बैलेंस ऑफ ट्रेड की वजह से क्या हो रहा है, जो रूपी की पेमेंट बहुत ज़्यादा हो रही है Russia को, क्योंकि India के जो एक्सपोर्ट हैं टू Russia बहुत ज़्यादा लिमिटेड है। इस वजह से रूपी जो है कीप ऑन जो बढ़ते जा रहा है, कंपाउंडेड होते जा रहा है Russia के पास, और Russia क्या करे इन रूपी का, ये कोई सॉल्यूशन नहीं आ रहा है। इसका सॉल्यूशन निकालना ज़रूरी है, क्योंकि ऑयल इंपोर्ट्स यदि अपन देखें तो 38 बिलियन डॉलर्स पास हो चुका है और in fact Russia first number of crude oil supplier बन चुका है India के लिए। इसके अलावा जो ट्रेड डेफिशिट बढ़ रही है वो लगातार इसी वजह से बढ़ते जा रही है। तो रूपी का जो रिजर्व बनते जा रहा है Russia के पास, उसका वो क्या करे? इसके कुछ अल्टरनेटिव्स Russia ने सजेस्ट किया है, जैसे कि युआन या रेनमिनबी, आप जो चाइना की करेंसी है उनके साथ ट्रेड करने की, या तो दिरहम जो यूएई की करेंसी है उसके साथ ट्रेड करने की। ऑब्वियसली रेनमिनबी के साथ या युआन के साथ India बहुत ज़्यादा फेवर नहीं कर रहा है, तो एक पॉसिबल सॉल्यूशन हो सकता है कि दिरहम के साथ पेमेंट्स कुछ एक्सेप्ट हो। This could be one way out. ये प्रॉब्लम का जब Russia के foreign minister last time India visit किए थे तब भी उन्होंने इस इशू को उठाया था। उन्होंने कहा कि India से एक्सपोर्ट बढ़ाने की ज़रूरत है Russia को, इनफैक्ट बिजनेस इन्वेस्टमेंट भी बढ़ाने की ज़रूरत है ताकि इस सेटलमेंट्स को किसी तरीके से सेटल किया जा सके। That is one major issue. Second issue जो अभी इमर्ज आउट हुआ है वो है कनेक्टिविटी इशू। कनेक्टिविटी अभी Russia और India के बीच में बहुत पुअर कनेक्टिविटी है, लंबा समय लगता है। यदि अपन देखें ट्रेडिशनल अभी जो कनेक्टिविटी है वो है सेंट पीटर्सबर्ग से ये entire Atlantic Arctic ocean cross करते हुए मेडिटरेनियन सी से रेड सी होते हुए ये मुंबई पोर्ट आता है, यानी कि इस प्रोसेस में क्लोज टू 40 डेज लग जाते हैं। बट एक प्रपोजल ऐसा भी पाया गया है जो है ईस्टर्न इकोनॉमिक कॉरिडोर, यानी कि Russia की फार ईस्ट जो व्लादिवोस्टॉक है उससे मुंबई और चेन्नई की कनेक्टिविटी डेवलप किया जाए। यदि ये तरीका सक्सेसफुल हो जाता है तो जो अभी 40 दिन लगते हैं और एक ह्यूज डिस्टेंस कवर करना पड़ता है, ये डिस्टेंस कम हो जाएगा और ये टाइम पीरियड अराउंड 25 टू 27 डेज हो जाएगा। तो कनेक्टिविटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, कॉस्ट ऑफ ट्रांसपोर्ट बढ़ जाएगा। इस वजह से ईस्टर्न इकोनॉमिक ट्रांसपोर्ट कॉरिडोर पहले प्रपोज था, अब इस पे हो सकता है बात बढ़े। क्यों ज़्यादा इंपॉर्टेंट है? क्योंकि Russia और India का 2021 तक यदि अपन देखें तो ट्रेड मात्र 12-13 बिलियन डॉलर के बीच में था। अभी ऑयल ट्रेड की वजह से ये जंप आउट करके 40 बिलियन डॉलर्स के आसपास हो गया है। जितना ज़्यादा ट्रांसपोर्ट बढ़ेगा उतना ज़्यादा कॉस्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती आई है। एंड दैट इज वाई हो सकता है connectivity project would be an important point on the discussion table. अब थोड़ा सा अपन समझते हैं कि India और Russia के रिलेशनशिप कैसे हैं। तो Russia 1991 के पहले सोवियत यूनियन था, दैट इज यूएसएसआर। तो यूएसएसआर के जो रिलेशनशिप है, जो लेगेसी है, वो Russia के साथ कैरी ऑन हुई है। तो यदि अपन देखें हिस्टोरिकली कोल्ड वार जब यूएसएसआर एग्जिस्ट करता था तो कुछ मेजर पॉइंट्स थे जो India और Russia के रिलेशनशिप, देन सोवियत यूनियन के रिलेशनशिप को गाइड किया। उसमें में से सबसे इंपॉर्टेंट था आर्म सेल। ये अभी भी बहुत इंपॉर्टेंट है, देखेंगे अपन, जहां पर मेजरली यूएस और जितने भी वेस्टर्न कंट्रीज हैं दे अलाइड विथ पाकिस्तान, और इस वजह से ये India की नॉन अलाइनमेंट मूवमेंट के सपोर्ट नहीं करते थे। इस वजह से वो India को कोई भी मेजर आर्म्स एक्सपोर्ट नहीं करते थे। बट ऐसे टाइम पर यूएसएसआर हमारा मेजर एक्सपोर्टर रहा है। इनफैक्ट क्लोज टू 70% जितने भी आर्म्स थे during the cold war before 1991 वो यूएसएसआर के ओरिजिन के हैं। इस वजह से ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल है। सेकंड, यदि अपन देखें तो सोवियत की जो 5 ईयर पॉलिसी थी वो बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल रही है, 5 ईयर प्लान्स। और आप देखोगे इसी वजह से 1928 से ही नेहरू ने आ, बहुत वोकली बोला था कि हम 5 ईयर प्लान से इंस्पायर्ड हैं, हम कम्युनिस्ट एजेंडा को फॉलो करना चाहते हैं, socialist to be even more precise. तो इससे इवन बिफोर इंडिपेंडेंस ये इंस्पायर्ड थे। और India ने भी 5 ईयर एक्शन प्लान को फॉलो किया जब प्लानिंग कमीशन 1951 में 50 में सेटअप हुई। तो यहां पर ये जो advisory, financial fund, technical assistance के लिए यूएसएसआर एक मेजर रोल प्ले किया। जैसे कि सेकेंड 5 ईयर प्लान में भिलाई स्टील प्लांट सेटअप हुआ, एक बैकवर्ड रीजन में सेटअप हुआ ताकि रीजन का डेवलपमेंट किया जाए। ये किसकी मदद से सेटअप हुआ? यूएसएसआर की वजह से। और दोनों के रिलेशनशिप को मजबूत करने के लिए अभी भी एक सिंबॉलिक मैत्री बाग भिलाई में सिचुएटेड है। ये मैत्री बाग यूएसएसआर और आज की डेट में Russia और India के रिलेशनशिप को दिखाता है और किस वजह से ये इंपॉर्टेंट है। दिस शोज कि ये एक इंपॉर्टेंट एजेंडा था। इसके अलावा जैसा कि अभी अपन ने बात किया, जहां एक तरफ यूएस और पाकिस्तान एक तरफ थे, वहीं पर India को अपनी एक फ्रेमवर्क के लिए अपना एक फ्रेंड जोन बनाने की जरूरत है। तो वहां पर यूएसएसआर और India एक पैरेलल एक्सिस मर्ज आउट किया जो यूएस पाकिस्तान के ऑपोजिट में डेवलप हुआ। ये तीन कारणों की वजह से हिस्टोरिकली जो अपन देखेंगे यूएसएसआर के साथ India के रिलेशनशिप बहुत अच्छे हैं। अब देखा जा रहा है ये रिलेशनशिप थोड़े से शिफ्ट हो रहे हैं। क्यों? क्योंकि जियोपॉलिटिकली India यूएस के साथ अलाइन हो रहा है, वेस्ट के साथ भी अपने रिलेशनशिप को बेटर कर रहा है। पब्लिक सेक्टर India में कोई भी मेजर होल्ड नहीं कर रहा है, चाहे वो टेलीकम्युनिकेशन हो, चाहे वो आयरन स्टील हो, हर जगह डाइवर्सिफाइड लिबरलाइज्ड इकोनॉमी की है जहां पे प्राइवेट सेक्टर डोमिनेट कर रहा है। लेकिन आर्म सेल में अभी भी Russia एक मेजर फ्रेमवर्क होल्ड करता है। इसके अलावा Russia यूक्रेन वॉर के बाद एक नया डायमेंशन टू द रिलेशनशिप आ रहा है, वो है ट्रेड इन ऑयल। ऑयल में India का सबसे बड़ा सप्लायर Russia बन चुका है। और ज़्यादा अपन डायमेंशंस को एनालाइज करते हैं दोनों के रिलेशनशिप को, तो हिस्टोरिकली आप देखोगे 1971 और उसके पहले भी बहुत बार यूएसएसआर ने India के अगेंस्ट कोई भी रिजोल्यूशन जब यूएन में आया तो उसे वीटो किया, चाहे वो जम्मू एंड कश्मीर से रिलेटेड हो या 1971 के वॉर के साथ रिलेटेड। इनफैक्ट 1971 में जो ट्रीटी साइन हुई, treaty of peace friendship and cooperation, this became a bedrock जिसके बेसिस पर India बांग्लादेश लिबरेशन वॉर पर सपोर्ट कर पाया बांग्लादेश को, क्योंकि जहां पर यूएस पाकिस्तान के साथ अलाई करके India को अटैक करने की बात कर रहा था, वहीं यूएसएसआर India के साथ ये पैक्ट साइन कर कर इंश्योर किया कि if India gets attacked then USSR will come to its support. ये फ्रेमवर्क की वजह से India उस समय लेड बाय इंदिरा गांधी को ये इंश्योरिटी मिली कि ये वॉर पर पार्टिसिपेट कर सकते हैं। जैसे ही आप देखोगे ये यूएसएसआर 1991 में जब डिसॉल्व हो गया तो क्या हुआ, इतना इंपॉर्टेंट रिलेशनशिप है कि जस्ट टू इयर्स बाद ये ट्रीटी को Russia के साथ रीअलाइन कर लिया गया by a new treaty of 1993। यदि अपन ट्रेड की बात करें तो हिस्टोरिकली यदि इवन टिल फाइनेंशियल ईयर 2021 तक बात करें तो एक मेजर इशू जो बार बार रहा है कि पीपल टू पीपल रिलेशनशिप जो है बहुत कम रहे हैं, और this is being reflected in low economic trade, मतलब लो ट्रेड दोनों कंट्रीज के बीच में ट्रेड बहुत कम रहा है, आठ से दस बिलियन का ही ट्रेड रहा है, जो बहुत कम है यदि आप Russia और चाइना का देखो, India यूएस का देखो, India चाइना का देखो, उस तरीके से। अब ये इवन 2021 में ये तेरह बिलियन डॉलर ही था, ये जंप कर कर आप देखोगे 50 बिलियन डॉलर के आसपास पहुंच गया फाइनेंशियल ईयर 22 में। क्यों हुआ? क्योंकि India इंक्रीजिंगली ऑयल परचेस करने लग गया Russia यूक्रेन वॉर के बाद। इनफैक्ट यदि आप देखोगे Russia और India, जो India fifth largest trading partner था, अभी बन चुका है, जो पहले ट्वेंटी फिफ्थ नंबर पे था एक ही साल पे, जो एक मेजर कंसर्न था वो एड्रेस हो चुका है। बट एक प्रॉब्लम अभी भी है इसमें कि ये जितने भी ट्रेड रिलेशन हैं ये गवर्नमेंट बैक्ड हैं, जी टू जी या जी टू एंटरप्राइज हैं, गवर्नमेंट टू एंटरप्राइज। लोगों के रिलेशनशिप यानी कि जहां पर individual importer exporter relation develop करते हैं वो बहुत ज्यादा लिमिटेड है। प्राइवेट कंपनीज बहुत ज्यादा लिमिटेड तरीके से इंटरैक्ट करती हैं। इसका एक मेजर कारण ये भी है कि एक लिंग्विस्टिक बैरियर अपीयर करता है। यदि आप रशियन से बात करोगे तो इंग्लिश फ्लुएंट नहीं रहती है, तो कंपेयर्ड लैंग्वेज बैरियर की वजह से दोनों के बीच में ट्रेडिशनली ट्रेड रिलेशनशिप कम रहे। इसके अलावा बट आप उसका दूसरा डायमेंशन देखोगे तो टूरिज्म एक्टिविटी बहुत ज्यादा India से Russia की ओर डायरेक्टेड है, बट ट्रेड बहुत लिमिटेड है। इसके अलावा जो मेजर पिलर रहा है वो डिफेंस रहा है। यदि आप देखोगे इवन अभी तक S four hundred air defence system, इस चीज के लिए India ने यूएस के साथ लड़ाई करी, यूएस कर्टेल कर रहा था, 2018 से बातचीत चल रही थी India की ये Russia का एयर डिफेंस सिस्टम खरीदने का। India Russia के लिए यूएस से लड़ पड़ा एंड फाइनली यूएस को ये पर्टिकुलर एग्जम्पशन देना पड़ा। इसके अलावा जॉइंट वेंचर की बात हो रही है आ, कुछ के ए टू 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 सिक्स हेलीकॉप्टर्स को बनाने के। यदि आप ट्रेडिशनली देखोगे तो जितने भी एयरक्राफ्ट्स हैं India में, एम आई जी, सुखोमी जो भी है, सुखोई, ये सब किसके हैं? रशियन ओरिजिन के हैं। टैंकर्स देखोगे तो T seventy two, T nineteen, ये भी जो है रशियन ओरिजिन है। इसके अलावा एक बायलैटरल एक्सरसाइज इंदिरा होती है, India Russia, ये तीनों नेवी, आर्मी और एयरफोर्स के अकॉर्डिंग दोनों कंट्रीज के बीच में होती है। दिखाता है कितना एक्सेसिव डिपेंडेंस है India का डिफेंस के लिए। यदि अपन देखें तो 1955 से 91 तक जो India के आर्म इंपोर्ट्स थे वो सोवियत यूनियन से 66% थे, टू थर्ड। यदि 1992 से 2021 देखें 65%, और पिछले पांच सालों में देखोगे तो ये डाउन होके फिफ्टीज में ये नंबर पहुंच चुका है। यानी कि दो बात इस चार्ट से डिपेंड हो, डिस्क्राइब हो रही है जो अपन समझ सकते हैं। ए कि ट्रेडिशनली Russia के ऊपर हम ओवरवेलमिंगली डिपेंड करें हैं, Russia's arm dependence on India is very clear. India बहुत हद तक Russia के ऊपर ट्रेडिशनली आर्म के टर्म्स में डिपेंडेंट रहा है, नंबर वन। सेकंड, यदि अपन बात करें तो पिछले कुछ सालों में ये डिपेंडेंस कम हो रहा है क्योंकि India अपने डिफेंस के हाँ इंपोर्ट्स को डाइवर्सिफाई कर रहा है from the western countries, US हो गया, फ्रांस हो गया, इसराइल हो गया। एक बात ये समझ आ रही है। लेकिन एक और बात समझ आती है, डिस्पाइट India डाइवर्सिफाई करने की कोशिश कर रहा है, फिर भी एक बहुत सिग्निफिकेंट रशियन आर्म्स का प्रेजेंस है India के डिफेंस में। इस वजह से Russia is going to stay a very strategic partner for at least next two to three decades without a doubt. That is very important. इसके अलावा यदि अपन एनर्जी कोऑपरेशन की बात करते हैं तो Russia के पास एक huge oil and gas reserve है। यहां पर India ने बहुत जगह इन्वेस्ट किया है। जैसे एक पर्टिकुलर जहां पर इन्वेस्टमेंट हुआ है वो है सखालिन आइलैंड। ये फार ईस्ट में जापान के कोस्ट के पास है, Russia का आइलैंड डिस्प्यूटेड है, बट फिर भी यहां पर ओएनजीसी विदेश लिमिटेड ओवीएल ने यहां पर इन्वेस्ट किया है। यानी कि India का इन्वेस्टमेंट बढ़ रहा है। Russia ने India को फार ईस्ट पे इन्वेस्ट करने के लिए इनवाइट किया है गैस के लिए। इसके अलावा आर्कटिक रूट ओपन हो रहा है, आर्कटिक में भी huge reserves of gas and petroleum expected है, तो यहां पर भी India का इन्वेस्टमेंट हो सकता है। यानी कि India को ऑयल एंड गैस पे इन्वेस्ट करना है तो Russia is the biggest source जहां पर India इन्वेस्ट कर सकता है। इसके अलावा एनर्जी कोऑपरेशन में न्यूक्लियर पावर बहुत इंपॉर्टेंट कोऑपरेशन है, जहां पर Kudankulam nuclear plant already operational है। इसके दो units, units one and two already are operational, और थ्री एंड फोर जो है वो चल रहे हैं बातचीत कि वो ऑपरेशनलाइज किए जाएंगे। केवल और केवल आप देखोगे जितने भी nuclear power plants foreign aid की मदद से हुए हैं, सिर्फ और सिर्फ Russia ने ही सेटअप किया है। बाकी सारे के सारे western powers nuclear civil liability act की वजह से थ्रेटेंड हैं और अभी तक इन्वेस्ट नहीं कर पा रहे हैं। तो चाहे वो फ्रांस का जैतपुर हो, चाहे आ, किसी भी अदर कंट्री का हो, चाहे यूएस का हो, सब के सब लाइबिलिटी से कंसर्न होकर इन्वेस्ट नहीं कर रहे हैं। वहीं Russia का nuclear power plant already activated है India में। इनफैक्ट India और Russia जॉइंट मिलके बांग्लादेश में भी न्यूक्लियर पावर प्लांट स्टैब्लिश करने के एग्रीमेंट्स में है, बातचीत पर है। इसके अलावा बहुत सारे फोरम्स में Russia ने हमेशा ओपनली हमें सपोर्ट किया है, जैसे कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में ये India को हर बार सपोर्ट करते हैं पी फाइव मेंबरशिप के लिए। इसके अलावा दोनों countries BRICS, Shanghai cooperation organisation, G twenty के मेंबर्स हैं, जहां पर bilateral meetings along these multilateral forums high level meetings होते रहती हैं। यदि अपन आउटर स्पेस की बात करें तो अभी रिसेंटली कोऑपरेशन हुआ है, जहां पर गगनयान जो India की फर्स्ट स्पेसक्राफ्ट है उसमें आ, जो स्पेस एस्ट्रोनॉट की ट्रेनिंग है वो भी Russia प्रोवाइड करने की बात कर रही है। इसके अलावा यदि अपन India की फर्स्ट सैटेलाइट देखें तो वो भी सोवियत यूनियन में ही लॉन्च हुई थी, यानी कि स्पेस रिलेशंस भी बहुत पुराने हैं इंडिया और Russia के बीच पे। यदि मेजर चैलेंजेस की बात करें India Russia रिलेशनशिप में, तो एक अपन ने ऑलरेडी बात कर ली कि प्राइवेट सेक्टर का बहुत लिमिटेड इंटरैक्शंस हैं, क्योंकि पीपल टू पीपल रिलेशनशिप या तो बिजनेस टू बिजनेस रिलेशनशिप बहुत लिमिटेड है। ट्रेड अभी बढ़ा है, लेकिन ये ट्रेड भी किस वजह से बढ़ा है? गवर्नमेंट लेड ट्रेड इंक्रीज हुआ है। That is one issue. एक और बात हुई है पुअर कनेक्टिविटी, जो ऑलरेडी अपन बात किए हैं, विच इज ऑन डिस्कशन। यदि अपन देखें इसके पहले एक और प्लान फ्लोटेड था, वो था international north south transport corridor. ये मुंबई से लेकर ईरान से होते हुए ये Russia, सेंट पीटर्सबर्ग, मॉस्को से थ्रू ये एक मल्टी मॉडल ट्रांसपोर्ट कम्युनिकेशन की बात है। यदि आप देखो प्रेजेंटली ये बाल्टिक सी से होते हुए नॉर्थ सी, मतलब अटलांटिक की मार्जिनल सी से होते हुए Mediterranean Sea, Red Sea, and this is a very long route. इसको बाईपास करने के लिए पहले sea, then inland, then sea and again multi modal transport corridor की बात की गई है। This is international north south transport corridor that connects Mumbai to Saint Petersburg and Moscow via Iran and Azerbaijan. अब लेकिन ये भी रियलिटी में ट्रांसपोर्ट नहीं हो पा रहा है बहुत सारे इश्यूज की वजह से। इस वजह से अभी जो अपन ने बात की है ईस्टर्न इकोनॉमिक कॉरिडोर की बात हो सकता है अभी प्रेजेंट विजिट में हो। इसके अलावा stalling of international north south corridor ये अपन ने देख ही लिया। यदि अपन देखें कुछ डिफेंस के मेजर चैलेंजेस हैं, जैसे कि एक जो सबसे बड़ा चैलेंज होता है वो स्पेयर पार्ट्स की अवेलेबिलिटी, ये दोनों के बीच में मेजर रहा है। एक और इशू है कि माना जा रहा है जो वेस्टर्न जो आर्म्स एंड एम्यूनिशंस हैं वो Russia के कंपेयर्ड में ज़्यादा एडवांस है, एंड इस वजह से कहीं ना कहीं इंडिया डाइवर्सिफाई करने की कोशिश कर रहा है। जैसे कि Russia यूक्रेन वॉर हुआ तो स्पेयर पार्ट्स अवेलेबिलिटी एक मेजर कंसर्न इंडिया के लिए बन चुका है। इसके अलावा जो डिले होता है ऑफन ट्रांसफर में, वो भी इंडिया के लिए एक प्रॉब्लमेटिक, एक हेडेक बन जाता है। जैसे कि आईएनएस विक्रमादित्य जो Russia ने इंडिया को ट्रांसफर किया वो अपने शेड्यूल से फाइव इयर्स लेट था और ये इंडिया के लिए एक मेजर चैलेंज है। यदि अपन देखें Russia भी कुछ चीजों से इंडिया से इरिटेटेड है। नंबर वन इंडो पैसिफिक और क्वाड जैसी Initiative जो ऑफन एंटी Russia या एंटी चाइना परसीव किया जाता है, इसलिए Russian officials including Vladimir Putin ने बहुत बार कंसर्न्स रेस करते हुए इस चीज को कहा है कि India is getting played by the western powers. ये Russia के कंसर्न्स को हाईलाइट करता है। इसके अलावा इंडिया के बढ़ते यूएस फैक्टर्स और रिलेशनशिप के बारे में भी Russia कंसर्न रहता है कि कहीं जो ट्रेडिशनल एक्सेस है, यानी कि जो यूएसएसआर आज की डेट में Russia और इंडिया एक्सेस है, ये कहीं इंडिया यूएस एक्सेस ना बन जाए।
This is one major concern. वहीं India के लिए भी एक मेजर कंसर्न है कि Russia और चाइना रिसेंटली एक नो लिमिट रिलेशनशिप एग्रीमेंट में पहुँचे हैं, यानी कि इस नो लिमिट रिलेशनशिप में कहीं India की जो रेलेवेंस है Russia के लिए वो शैडोड ना हो जाए, नंबर वन। और दूसरा, Russia और पाकिस्तान के बढ़ते रिलेशनशिप में भी India कंसर्न्ड है। पहले India ने आ, <clears throat> India के कंसर्न्स को एड्रेस करते हुए Russia आर्म एक्सपोर्ट्स नहीं करता था पाकिस्तान को, ये बैन को अपलिफ्ट कर दिया गया है। और साइमल्टेनियसली दोनों Russia and Pakistan joint exercises में भी आजकल इंडल्ज्ड रहते हैं। ऑल these concerns ये जो है Russia और India के रिलेशनशिप में पर्टेन करते हैं। बट इसके बाद भी एक बात क्लियर है कि Russia और India जो है ऑल वेदर फ्रेंड है, दोनों के बीच में रिलेशनशिप ट्रेडिशनली हिस्टोरिकली बहुत स्ट्रांग रहे हैं और due to the geopolitical compulsions जैसे India के आर्म्स के लिए Russia को एक अल्टरनेटिव मार्केट और अलाई की ज़रूरत है, that is in the form of China and India, ये रिलेशनशिप स्ट्रेंथन रहने वाले हैं। बट एक मेजर चैलेंज ये होगा कि India कैसे इस बढ़ते हुए वेस्ट और Russia के बीच में जो दरार बढ़ रही है उन्हें कैसे टाइट रोप में वॉक करेगा, जो India हालाँकि पिछले दो सालों में बहुत सक्सेसफुली वॉक किया है, बट जैसे जैसे प्रॉब्लम्स या कंपाइल आउट होंगी कैसे ये वॉक कर पाएगा, that is a test to be major test for Indian diplomacy. That's all for this topic. Thank you.